अभी तक हमने डायोड को छोड़ दिया था वेल्ला। वेल्ला मतलब कि भाई तेरे को बैटरी वैटरी कुछ नहीं देंगे, पी को जोड़ेंगे, एन को जोड़ेंगे और जो हो रहा है तो हो जाने दो। मगर अब हम बैटरी लगाने की बातें करेंगे और अब हम समझेंगे कि जब बैटरी लगाते हैं डायोड में तो क्या होता है। मतलब कि हम बात करने वाले हैं Forward Bias की, Reverse Bias की और इसकी आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स की इस वीडियो में। जब डायोड में हम बैटरी लगाते हैं तो हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं। दो ऑप्शन क्या होते हैं कि डायोड के पी को अगर हम बैटरी के पॉजिटिव से, मतलब पी को पी से, मैं इसको ज्यादा अच्छे से कहना यह पसंद करूंगा कि पी को हायर पोटेंशियल से और एन को लोअर पोटेंशियल से। क्यों? क्योंकि इससे अपन को क्लैरिटी मिलेगी समझने में। ऐसा जरूरी नहीं है कि हर बार पॉजिटिव या नेगेटिव से ही जोड़ा जाए। मतलब पी अगर हायर है तो सीधी सीधी बात है ये Forward Bias है। सो, अगर हमारे पास पी को हायर से और एन को लोअर से कनेक्ट करें तो उसे बोलते हैं Forward Bias. अगर मैं Reverse Bias की बात करूं, मतलब कि पी साइड को बैटरी के नेगेटिव से और एन साइड को बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट करूं तो उसे हम बोलते हैं Reverse Bias. यानी इसको याद रखने की बूटी है कि पी को एन से बैटरी के और एन को बैटरी के पी से, उल्टा पॉजिटिव, ये पी पॉजिटिव ये एन नेगेटिव। अगर उल्टा कनेक्ट कर दिया, उल्टे को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? रिवर्स। सो इसका मतलब है कि ये बन गया मेरे पास Reverse Bias. अब यहां पर दो चीजें तो हो गई, Forward Bias, Reverse Bias. हाँ, ये तो समझ में आ गया बाबा जी। अब आप इसका जरा सर्किट डायग्राम और इसकी वर्किंग समझाओ। तो मैंने तुम्हारे लिए बहुत सिंपल एक डायग्राम बना के रखा है यहां पर। देखो भाई, अपन को क्या करना है, अपन ने यहां पर कनेक्ट किया बैट इस बैटरी को पर्टिकुलरली, और जब यहां पर ये बैटरी लगाई तो ये पॉजिटिव टर्मिनल और यहां पर मैंने लगा दिया नेगेटिव। अब ये मेरे पास एक वेरिएबल बैटरी है। अब होगा क्या, होगा ये कि जब आप इसको Forward Bias करोगे तो ये जो पॉजिटिव टर्मिनल है, ये पॉजिटिव टर्मिनल यहां से इन, इन होल्स को पुश करेगा, क्योंकि ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करेगा, होल्स को पुश करेगा, जाओ यहां से, जाओ यहां से, जाओ यहां से। और इलेक्ट्रॉन को नेगेटिव टर्मिनल जो है यहां के एन साइड के इलेक्ट्रॉन्स को पुश करेगा, जाओ यहां से, कहां की तरफ जाने को बोलेगा, जंक्शन की तरफ जाने को बोलेगा। तो यहां से होल्स आ रहे हैं, यहां से इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं। अब आ तो रहे हैं, मगर ये जो फील्ड लगी हुई थी जिसको अपन ने लास्ट वीडियो में पढ़ा था, जिसको अपन बोल रहे थे पोटेंशियल बैरियर, ये पोटेंशियल बैरियर आने नहीं देगा, जाने नहीं देगा। ये अगर सिलिकॉन की बात करें तो इसकी वैल्यू है अपने पास 0.7 वोल्ट। अगर आपने जो लगाया हुआ पोटेंशियल है वो 0.7 वोल्ट से कम हुआ तो ये जाने देगा क्या? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि होल्स इधर आना चाह रहे थे, मगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट है और इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव को अपने अपोजिट नहीं जाने देती, और ये अगर स्ट्रांग हुई तो ये बाहर वाली कुछ नहीं कर पाएगी। अगर हमने बाहर वाली फील्ड को 0.7 वोल्ट से बढ़ा दिया या पॉइंट सेवन के बराबर भी कर दिया, अब बाहर वाला ताकतवर है। एक बार क्या हुआ, एक इंसान था, उसके सर पे गिरा गमला। जैसे ही वो गमला गिरा तो उस बंदे ने कहा कि आज जाता हूं, कहां से गिरा, ऊपर से गिरा, अभी जाके साले का सर फोड़ के आता हूं। तो सर फोड़ने के लिए वो तेजी से ऊपर की तरफ भागा। अब वो जब सिक्स्थ फ्लोर के ऊपर पहुंचा, उसने सोचा सामने वाले का भी गमले से सर फोड़ दूंगा। जैसे ही वो अंदर घुसा, सामने छत पे देखा एक पहलवान साहब खड़े थे, खली टाइप, कैसे ऊपर आए। जैसे ही उसने देखा उनको, उनके उसका रूप ही बदल गया। उसने कहा भाई साहब आपका गमला वापस करने आया था। तो यहां पर बात वही थी, जब तक बाहर वाला कमजोर था अंदर वाले ने खूब आंख दिखाई, ओ भाई होल्स इधर जाने की जरूरत नहीं है। मगर जैसे ही बाहर वाली फील्ड पोटेंशियल बैरियर से ज्यादा हो गई तो हुआ ये कि ये पॉजिटिव इन पॉजिटिव को अब इतनी एनर्जी दे देगा, ये इतना उससे फोर्स से रिपेल करेगा कि ये अब इधर भागेंगे। अब ये आंख दिखाएंगे, अब ये बोलेंगे ओ भाई तू खली है तो ठीक है, हमारे पास देख अंडरटेकर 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 इतने सारे अंडरटेकर खड़े हैं, तू करके दिखा हमारा क्या करके दिखाएगा, एक नहीं है हजारें यहाँ, तो इतना मारेंगे कि बचेगा भी नहीं। तो ये सारे के सारे अब इतनी एनर्जी के साथ भागेंगे कहां की तरफ, डिप्लीशन रीजन की तरफ। ये डिप्लीशन रीजन में इधर से होल आने लगेंगे, इधर से इलेक्ट्रॉन आने लगेंगे, और इस रीजन में अब होल्स और इलेक्ट्रॉन्स फिर से रिकम्बाइन होने लगेंगे। अब आप कहोगे कि बाबा जी थोड़ी देर के बाद ये होल्स और ये इलेक्ट्रॉन सब रिकम्बाइन, कहानी खत्म। नहीं, ऐसा नहीं होता। क्या होता है तो जैसे ही यहां पर एक होल और इलेक्ट्रॉन रिकम्बाइन होते हैं, यहां पर बहुत सारे सिलिकॉन है ना अंदर, उनका एक कोवेलेंट बॉन्ड टूट जाता है और इलेक्ट्रॉन चला जाता है यहां पे इलेक्ट्रॉन। तो यहां पर क्या क्रिएट हो जाता है, एक होल। तो जैसे ही एक होल यहां पर क्रिएट खत्म होता है, एक होल यहां क्रिएट हो जाता है, और जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन वहां जाता है, बैटरी से एक इलेक्ट्रॉन वापस यहां आ जाता है और यहां पर एक इलेक्ट्रॉन जनरेट हो जाता है। और ये नेवर एंडिंग प्रोसेस है, नहीं तो अपने मोबाइल जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। थोड़ी देर के लिए डिस्प्ले देखो, ख़त्म, मोबाइल ख़त्म, फिनिश। ऐसा नहीं है, टॉफ़ी टाइप थोड़ी ना है कि खा लिया तो और डकार मार गए अपन, ऐसा नहीं है। तो ये चीज़ें एवर लास्टिंग है, मतलब ये चलती रहेंगी, जैसे जैसे फ्लो होगा वैसे वैसे वहां पर एक बॉन्ड टूटेगा, होल क्रिएट होते रहेंगे, इलेक्ट्रॉन क्रिएट होते रहेंगे। बस ध्यान ये रखना है कि जो बैटरी आपने लगाई है उसका पोटेंशियल पोटेंशियल बैरियर से ज़्यादा होगा, तभी ऐसा ग्राफ आपको मिलेगा। अगर आपको सर्किट देखना है तो ये बिल्कुल सिंपल सा सर्किट डायग्राम है। ये आपके पास है पी साइड, ये आपके पास है एन साइड। पी को हायर पोटेंशियल से, एन को लोअर से, इसका वोल्टेज मेजर करने के लिए इसके पैरेलल में एक वोल्ट मीटर और करंट मेजर करने के लिए सीरीज में एक मिली एमीटर, क्योंकि करंट बहुत कम होता है यहाँ पर, मिली एमीटर बहुत कम वोल्टेज पे ही काम करते हैं, इसलिए अपने जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है ना वो बहुत कम पावर लेते हैं। मोबाइल फाइव वोल्ट की बैटरी पे काम कर रहा है, अब फाइव वोल्ट की बैटरी पे चल रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है। तो इसीलिए अपने जो ये डिवाइसेस हैं ये बहुत कम पावर लेते हैं, अपन को बहुत ज़्यादा एनर्जी देने की इनको ज़रूरत नहीं है। और कम लेते हैं इसका मतलब कि अगर तुम्हारा मोबाइल गलती से गर्म हो रहा है, तुम चार्ज कर रहे हो और वो गर्म हो रहा है, इसका मतलब है कुछ ना कुछ गड़बड़ है दोस्तों, इसीलिए मोबाइल फटते हैं। तो बहुत ध्यान से, अगर वो ज़्यादा ले रहा है इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ शॉर्ट सर्किट या कुछ ना कुछ डिवाइस में प्रॉब्लम आने वाली है। कान में ज़्यादा मत लगाना, नहीं तो यहीं फटेगा, दिक्कत ज़्यादा हो जाएगी। तो ये हो गया हमारे पास Forward Bias. अब आप कहोगे बाबा जी आपने तो बोल दिया, हम पेपर में कैसे लिखेंगे? तो ये लीजिए, आपके लिए बाबा जी ने पूरे पॉइंटर्स तैयार कर दिए हैं, जिसमें आपको सब कुछ पता है कि Forward Bias में हायर पोटेंशियल पी से, लोअर पोटेंशियल एन से, Forward Bias में एक्सटर्नल पोटेंशियल जब 0.7 से ज़्यादा होता है तब करंट फ्लो होता है। क्यों? सिलिकॉन में और जर्मेनियम में 0.3 बता दिया उसका भी रीजन पॉइंट, क्योंकि पोटेंशियल बैरियर से ज़्यादा होना चाहिए। जब अपन Forward Bias की बात करते हैं तो इधर से होल्स आ रहे हैं, इधर से इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, तो जो डिप्लीशन रीजन होता है वो पतला हो जाता है, तो जो डिप्लीशन विड्थ है वो डिक्रीज हो जाएगी। और क्योंकि Forward Bias में आप कंडक्ट कर रहे हो, इसीलिए आपका जो रेजिस्टेंस है वो भी बहुत कम हो जाता है। सो, ये हमारे पास कहानी हुई Forward Bias की। चलिए अब बढ़ जाते हैं Reverse Bias की तरफ। जब आप Reverse Bias की तरफ जाओगे तो क्या होगा? आपने क्या किया, आपने कनेक्ट कर दिया लोअर पोटेंशियल को पी से, यानी नेगेटिव टर्मिनल को बैटरी के, और हायर पोटेंशियल को एन से, मतलब बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को। अब पहले जो थी हमारे पास कहानी वो तो थी, मगर अब क्या हुआ, ये नेगेटिव यहाँ के होल्स को अट्रैक्ट करेगा। जब होल्स को अट्रैक्ट करेगा तो पहले यहाँ होल्स थे, मगर अब क्या हुआ, होल्स उधर भागना स्टार्ट हो जाएँगे। अभी आप देखो यहाँ पर अपने पास होल्स थे, मगर होल्स यहाँ चले गए। यहाँ पर आपके पास इलेक्ट्रॉन्स थे, ये पॉजिटिव इन इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर लेगा, इधर जो इलेक्ट्रॉन्स थे उनको अट्रैक्ट कर लेगा। तो ये जो डिप्लीशन विड्थ है ये बढ़ना स्टार्ट हो गई। अब जब ये डिप्लीशन विड्थ बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी तो करंट फ्लो होगा क्या? नहीं होगा, आइडियली तो नहीं होगा। प्रैक्टिकली एक लीकेज करंट बोलते हैं, रिवर्स सैचुरेशन करंट बोलते हैं, वो फ्लो होता है माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स के कारण, और वो उसका, उसका, उसका जो मेन रीजन होता है वो होता है टेम्परेचर। वो इस एक्सटर्नल वोल्टेज पर डिपेंड नहीं करता। तो जब आप बैटरी लगाते हो बाहर साइड पर तो Reverse Bias में डिप्लीशन विड्थ क्या होने लग जाती है, बढ़ जाती है। कोई करंट फ्लो नहीं होना चाहिए आइडियली, बट प्रैक्टिकली एक माइनॉरिटी चार्ज कैरियर, क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो कुछ ना कुछ होल्स बैठे हैं ना, यहाँ पर कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन्स बैठे हैं ना, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स याद आया, उनकी वजह से करंट यहाँ पर फ्लो होता है, और वो जो करंट होता है वो कहलाता है लीकेज करंट या रिवर्स सैचुरेशन करंट, और वो इस वोल्टेज पर डिपेंड नहीं करता। मगर अब क्या होगा, अब अगर आप इस वोल्टेज की वैल्यू को बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ तो यहाँ पर डिप्लीशन विड्थ बढ़ती जाएगी। जब डिप्लीशन विड्थ बढ़ेगी तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी बढ़ती जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। एक टाइम ऐसा आएगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि F is equal to Q E, force लगता है ना, किसी भी चार्ज पार्टिकल पे, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स बैठे हैं बहुत सारे, क्योंकि ये तो अपन सिर्फ डोपिंग बना रहे हैं, यहाँ सिलिकॉन भी तो बैठा है या जर्मेनियम है तो जर्मेनियम भी तो बैठा है। तो हुआ ये कि इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत ज्यादा हो गई, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स थे उनके ऊपर फोर्स बहुत ज्यादा हो गया, और जब फोर्स बहुत ज्यादा हो गया तो वो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे बाहर, कोवेलेंट बॉन्ड को तोड़ देंगे, और वहाँ पर फील्ड की वजह से इतनी एनर्जी मिल जाएगी तो वैलेंस बैंड से जंप करके सीधे कहाँ पहुँचेंगे, सीधे पहुँचेंगे कंडक्शन बैंड में। तो जैसे ही कंडक्शन बैंड में पहुँचेंगे अचानक से बहुत सारा करंट, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जनरेट हो जाएँगे बहुत सारे फ्री चार्ज कैरियर्स, और जब वो फ्री चार्ज कैरियर्स यहाँ जनरेट हो जाएँगे तो करंट की वैल्यू अचानक से बढ़ जाएगी, और वो जो वोल्टेज होगा जिस पर ये ब्रेकडाउन हुआ, इस फिनोमिना को बोलते हैं ब्रेकडाउन, और जिस वोल्टेज पर ये होता है उसे बोलते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो अल्टीमेटली आपका सर्किट वही है, बस अब की बार आपने उल्टी कनेक्ट कर दी बैटरी। यहाँ पर जो नेगेटिव टर्मिनल है वो कनेक्ट हो गया है पॉजिटिव से, मतलब पी टाइप से, और जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो कनेक्ट हो गया है एन साइड से। और इस केस में अब कोई करंट नहीं होता, एक छोटा सा करंट होता है जिसे बोलते हैं लीकेज करंट। मिली एमीटर, यहाँ पर माइक्रो एमीटर लगाया है, क्यों? क्योंकि रिवर्स में बहुत ही कम करंट होता है, और ये पैरेलल में लगा दिया अपन ने एक वोल्ट मीटर। सो ये आपके पास तैयार हो गया, क्या तैयार हो गया? एक पीएन जंक्शन का Reverse Bias. पूरी कहानी जो आपको बतानी थी बाबा जी ने इसमें मेंशन कर दी है। इसमें यह याद रखना कि Reverse Bias में डिप्लीशन विड्थ बढ़ जाती है, Reverse Bias में रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। तो ये आपके पास कहानी हो गई Reverse Bias की। अब मैं आपको लेके चलता हूं इसकी करंट और वोल्टेज कैरेक्टरिस्टिक्स पर। बहुत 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 ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है डायोड की आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स। अब आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स डायोड की क्या कहती है कि देखो Forward Bias बिल्कुल यही सेटअप जो अपन ने अभी सीखा था, पी को पॉजिटिव से एन को नेगेटिव से। जब भी आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स बनानी हो तो Forward Bias का सर्किट बनाओ, Reverse Bias का सर्किट बनाओ। क्यों बनाने को बोल रहा हूं? क्योंकि इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स मेजर करने के लिए आपको वैल्यू तो निकालनी पड़ेंगी ना वोल्टेज और करंट की। तो एक सीरीज में क्या लगा दो एमीटर, पैरेलल में क्या लगा दो वोल्ट मीटर। जब आप पी को एन से कनेक्ट करोगे तो रिवर्स, जब आप पी को पी से मतलब हायर वोल्टेज से कनेक्ट करोगे तो फॉरवर्ड। सर्किट डायग्राम दिमाग में बैठ गया? बिल्कुल बैठ गया होगा। अब देखो ये आ गया अपने पास ग्राफ। जब Forward Bias की बात करते हैं तो Forward Bias में करंट अपना मिली एम्पियर में है, वोल्टेज अपन वोल्ट में ले रहे हैं। जब आप पॉजिटिव वोल्टेज बढ़ाते हो तो इनिशियली कोई करंट फ्लो नहीं होता, बहुत थोड़ी सी देर के बाद जब ये वोल्टेज जो है 0.7 वोल्ट को क्रॉस कर जाता है सिलिकॉन के लिए, जर्मेनियम के लिए 0.3, उसके बाद आपने थोड़ा सा ही वोल्टेज बढ़ाया, मैंने अभी सिखाया तुमको होल्स को बहुत एनर्जी मिल जाती है, करंट एकदम से बढ़ना स्टार्ट हो जाता है।
आप चाहो तो थोड़ा और इसको ऐसा बना सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है। बस इतना याद रखना कि इनिशियली आपका कम करंट होगा, जीरो होगा लगभग लगभग, और फिर जैसे ही पोटेंशियल बैरियर को क्रॉस करेगा करंट की वैल्यू रैपिडली बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। इसीलिए डायोड जो होता है वो नॉन ओहमिक होता है और इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है वो भी नॉन लीनियर होती है। आप इससे क्या निकाल सकते हो भाई? करंट और वोल्टेज के ग्राफ से आप रेजिस्टेंस निकाल सकते हो। तो किसी भी पॉइंट पर आप रेजिस्टेंस निकाल सकते हो इसकी आईवी ग्राफ से। इसके बाद अगर हम देखें तो जब हम Reverse Bias करते हैं तो होता क्या है, Reverse Bias के केस में बहुत कम लीकेज करंट है, यहां तक तो लीकेज करंट था। आप वोल्टेज बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, क्योंकि आपने उल्टा कर दिया कनेक्शन और करंट भी उल्टा है तो वोल्टेज भी नेगेटिव, करंट भी नेगेटिव, तो ग्राफ आ गया थर्ड क्वाड्रेंट में। अब ये लीकेज करंट, लीकेज करंट या रिवर्स सैचुरेशन करंट मिलेगा, मगर एक वोल्टेज ऐसा आएगा जिस पर अचानक से जंक्शन पर जितने कोवेलेंट बॉन्ड्स थे वो ब्रेक हो जाएंगे और उनके ब्रेक होने की वजह से करंट अचानक से बढ़ जाएगा। इस वोल्टेज को अपन बोलते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज, इस फिनोमिना को बोलते हैं ब्रेकडाउन। इसको जीनर ब्रेकडाउन भी बोल सकते हैं, फील्ड की वजह से हुआ है तो सिलेबस में नहीं है, नहीं तो जीनर और एवलांचे दो तरह के ब्रेकडाउन होते थे। बट अपन को क्या करना, जीनर भी अब सिलेबस में नहीं है, है ना, तुम्हारे लिए तो नहीं है एटलीस्ट, तो तुम लकी हो। सो, इसको बोलते थे अपन जीनर ब्रेकडाउन, फील्ड की वजह से होता है, जीनर साहब ने इसको डिस्कवर किया था। मगर अब हमको इतना नहीं जानना, हमें सिर्फ इतना समझना है कि ये ब्रेकडाउन वोल्टेज है और अचानक से वोल्टेज की वैल्यू तो वही है मगर करंट बहुत तेज़ी से बढ़ गया और ये फिनोमिना हो गई अपनी ब्रेकडाउन। ठीक है, सो ये हमारे पास आ गई आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स। इनिशियली कोई करंट नहीं Forward Bias में, फिर करंट तेजी से बढ़ता है जैसे ही पोटेंशियल बैरियर क्रॉस होता है। Reverse Bias में कोई करंट नहीं, कोई करंट नहीं, कोई करंट नहीं, और जैसे ही वो ब्रेकडाउन आता है अचानक से करंट की वैल्यू बढ़ जाती है और ये आपके पास हो गई डायोड की करंट वोल्टेज कैरेक्टरिस्टिक्स। तो हमने डायोड को पूरी तरह से खत्म कर दिया है। अब हमारे पास क्या बचता है? Rectifier, photo diode, light emitting diode, solar cell, बस ये चार चीजें बची हुई हैं। आपका ये चैप्टर फुर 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 बन के उड़ चुका है, आपका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब सिर्फ और सिर्फ आपको पढ़ने की जरूरत है, तो पढ़ना शुरू कर दीजिए, मजे करना शुरू कर दीजिए और exam में इस बार फिजिक्स में फुल हमको लाने ही हैं। मैंने तुम्हें बता दिया है बाइफर्केशन वीडियो में कि अगर 80% टर्म टू का कंसीडर हुआ और आपके यहाँ पर फुल मार्क्स आ गए तो आपके 90 मार्क्स से ऊपर ही आएंगे, कोई रोक नहीं सकता। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Keep sharing, keep liking, keep subscribing and say others, motivate others also, क्योंकि जितने वो व्यूज आते हैं ना वो हमें बहुत मोटिवेट करते हैं। आप जितनी बार वीडियोस देखते हो वो व्यू का काउंट हमारे लिए बढ़ता है और वो ही हमारा मोटिवेशन है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।